नमस्कार दोस्तों, तो देखिए बात करेंगे इस वीडियो में dodla dairy स्टॉक के बारे में। कंपनी के Q4 के नंबर्स आज की डेट में अभी शाम को अनाउंस कर दिए गए हैं। न्यूली लिस्टेड कंपनी है, तीन ही सप्ताह हुए हैं इस कंपनी को लिस्ट हुए। एक साल के आधार पर कंपनी घाटे से मुनाफे में आते हुए देखने को मिल रही है Q4 के नंबर्स में। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो देखिए स्क्रीन पे प्रेस रिलीज देख रहे हैं आप dodla dairy की। आज की डेट 14 जुलाई 2021 कंपनी नंबर्स डिक्लेयर किए हैं, outcome of the board meeting और नंबर जो डिक्लेयर किए हैं 31 मार्च 2021 के, यानी ईयर 2021 की चौथी तिमाही Q4 के नंबर्स डिक्लेयर किए गए हैं। तो देखिए कंपनी के कंसोलिडेटेड शीट स्क्रीन पे ओपन की गई है और सारा अमाउंट यहाँ पे मिलियन में शो किया हुआ है। कंपेयर करेंगे सबसे पहले क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे दिसंबर 2020 से मार्च 2021 की आय को कंपेयर करेंगे तो आय ज़रूर बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। करीब चार सौ अट्ठानवे करोड़ की तुलना में 533 करोड़ की कंपनी ने आय पोस्ट की है। एक्सपेंसेस टैक्सेस निकालने के बाद बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की तो 41 करोड़ की तुलना में साढ़े नौ करोड़ का ही कंपनी ने मुनाफा इस क्वार्टर में किया है। तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे मुनाफे में गिरावट आती हुई देखने को मिल रही है। और गिरावट का एक कारण आप ये भी देख सकते हैं, कंपनी का जो टोटल एक्सपेंस है वो लास्ट क्वार्टर करीब करीब 442 करोड़ था, उसकी तुलना में 509 करोड़ का इस बार किया गया है, जो कि बढ़ते हुए देखने को मिला है। अब बात करें आय की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, यानी मार्च 2020 से मार्च 21 की आय को कंपेयर करें तो यहाँ भी आपको आय बढ़ते हुए देखने को मिलेगी। पाँच सौ उनतीस करोड़ की तुलना में 533 करोड़ की आय की है, तो यहाँ बढ़त है 4 से 5 करोड़ की। अब बात करें मुनाफे की तो देखिए करीब करीब 1.9 करोड़ का, यानी 2 करोड़ के आसपास का कंपनी ने जो घाटा किया था मार्च 2020 के क्वार्टर में, लास्ट ईयर के क्वार्टर में 2 करोड़ के घाटे से इस बार साढ़े नौ करोड़ के मुनाफे में कंपनी आते हुए देखने को मिल रही है। अब एक बार कंपेयर कर लेते हैं पूरे साल दर साल आधार पर, तो ईयर 19-20 को 20-21 से कंपेयर करें तो आय आप देख सकते हैं 2145 करोड़ की तुलना में 1950 करोड़ की आते हुए देखने को मिली है। और ईयर 19-20 की चारों तिमाहियों में कंपनी ने करीब 50 करोड़ का जो प्रॉफिट किया था वो बढ़कर 125 करोड़ का ईयर 20-21 में आते हुए देखने को मिल रहा है। तो इस लिहाज से जो एक साल के समय के डेटा है वहाँ पर भी बढ़िया नंबर देखने को मिल रहे हैं। तो देखिए बात करें आज के कारोबार की तो आज स्टॉक ने फ्लैट कारोबार किया है, कुछ भी यहाँ पे काम नहीं हुआ है। 5 दिन की बात करें तो साढ़े छः परसेंट से ज़्यादा की रिटर्न है, एक महीने में डेढ़ परसेंट के हैं और डेढ़ ये ऑलमोस्ट एक ही महीना हुआ है स्टॉक को, एक महीना भी नहीं हुआ है, बल्कि 28 जून 2021 को इसकी लिस्टिंग हुई थी 609 के प्राइस पे, जबकि आईपीओ का प्राइस 428 का अपर बैंड था। तो उस लिहाज से कंपनी आज भी जो है आईपीओ के काफ़ी ऊपर ट्रेड करते हुए देखने को मिल रही है। तो देखिए नीचे के और दोनों के स्तरों की बात कर लेते हैं। नीचे के स्तरों में 570 के आसपास स्टॉक के पास एक सपोर्ट है, ये देख सकते हैं आप, ये एक मजबूत सपोर्ट है, इससे ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा। और वहीं बात करें ऊपरी स्तरों की तो आज के हाई का ही एक टारगेट रखते हैं जो कि 630 रुपये का है, सीएमपी से पंद्रह रुपये ऊपर का है। ये जब स्टॉक निकाल लेगा तो 635 पे एक खास हर्डल नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी 635 पे रुक सकता है। उसके बाद ऑल टाइम हाई जो स्टॉक के आईपीओ के सेम डे पे लगाया था करीब 650 से 655 की रेंज का, वहाँ पे स्टॉक ऊपरी स्तरों पे आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नंबर गिरे हैं, मार्केट इसको थोड़ा सा नेगेटिव ले सकता है, वो एक अलग बात है, लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नंबर अच्छे हैं, घाटे से मुनाफे में आई है तो वो एक ज़रूर पॉजिटिव काफ़ी बढ़िया इंपैक्ट है स्टॉक के लिए। जो नया लेना चाहते हैं गिरावट में ले सकते हैं, शानदार कंपनी है, आने वाले समय में स्टॉक स्टॉक हज़ारों की जो है प्राइस में देखने को मिल सकता है। चार डिजिट में मैं लंबे समय की बात कर रहा हूँ, छोटे समय की नहीं। तो कंपनी अच्छी है, एक्सपेंशन के दूध का कारोबार को एक्सपेंड करने के काफ़ी ये लोग प्रयास करते हुए देखने को मिल रहे हैं। जिन लोगों का आईपीओ पे निकल रखा है या नीचे के प्राइस पे ले रखा है वो भी होल्ड करिए, करीब साढ़े छः सौ सात सौ के लेवल जाएंगे तब बेचने के बारे में विचार आप कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में बात कर लिए डोडला के क्यू फोर के नंबर के बारे में, साथ ही इसके चार्ट के बारे में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।